गाइस गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? Asha karta hu बिल्कुल स्वस्थ और मस्त होंगे। दोस्तों आज हम लोग जा रहे हैं जैसे कि दौड़ने किसी बगीचे में, और चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ। मेरे चाचा का लड़का ये देखिए पीछे से निकल चुके हैं, जैसे कि पीछे देखिए मोती भी आ रहा है। और चलिए मिलते हैं अब अगले अब बगीचे में आपसे। जैसा कि आप देख रहे हैं ये जो मंदिर है, माता जी का स्थान है, ये काफ़ी घने जंगलों से होके गुजरता है। ये काफ़ी पीछे ये श्रब्स बहुत ज़्यादा घने जंगल थे जो कि हम लोगों ने इनको कटवाया है काफ़ी, ताकि यहाँ पे जो श्रद्धालु हैं वहाँ पे आ सकें। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा तालाब भी है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये पीछे आप देख रहे हैं घनी झाड़ियाँ, ये रास्ता पहले ऐसे नहीं था, ये दिखती नहीं थी, माता जी का मंदिर दिखता नहीं था वहाँ रोड से, बिल्कुल भी एकदम हल्का फुल्का रहता था। और आइए मैं आपको दिखाता हूँ पीछे तालाब, ये माता जी का तालाब है जिसमें हम लोग दुर्गा जी का जो विसर्जन यहाँ पे किया जाता है और छठ पूजा मनाई जाती है। ये बगीचा हमारा जो है ये बहुत ही पुराने बगीचे हैं, मान के चलिए कम से कम सौ साल पुराने पेड़ हैं। इसमें कुछ नए पेड़ भी लगे होंगे, लेकिन ज़्यादातर ये पेड़ जो हैं यहाँ पे पुराने पेड़ हैं और इनमें बहुत ही ज़्यादा आम के फल होते हैं। अभी गर्मियों में जैसे अप्रैल मई आएगा तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लोग यहाँ पे मिलेंगे आपको। वैसे मॉर्निंग और इवनिंग में यहाँ पे वैसे ही बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। और ये है कि इस ट्रैक के किनारे किनारे एक नहर जाती है, देखिए आप पतली सी नहर देख रहे होंगे आप, ये इसमें पानी अभी कम है ना, बरसात के टाइम में ये पूरा फुल हो जाता है और इसमें बहुत ज़्यादा मछलियाँ मिलती हैं। और ये ट्रैक एक जाके एक नदी के छोटे से एक हिस्से में ये जुड़ती है। हाँ ये ये देखिए यहाँ पे फिशिंग नेट लगा रखी है। इस बार बारिश में बहुत ज़्यादा मछलियाँ इसमें आई थी, लेकिन इस टाइम अभी पानी कम होने की वजह से ये फिशिंग नेट अब कोई काम का नहीं है, वैसे ही सड़ रही है, अब ये छोड़ दिया इन लोगों ने। यहाँ पे गर्मियों में बहुत ज़्यादा मछलियाँ मिलती थी जो हम लोग उतनी भी मेरे साथ साथ है। और सनसेट होने वाला है, देखिए जैसे कि आप देख पा रहे होंगे सनसेट का टाइम हो रहा है इस टाइम। इस टाइम सूर्य भगवान जो हैं वो डूब रहे हैं, तो धीरे धीरे अंधेरा हो जाएगा। इस जंगल में हम लोगों को भी थोड़ी देर में निकलना पड़ेगा। तो आपको दिखाऊं ये जो ट्रैक है, देखिए ट्रैक बहुत साफ़ सुथरा है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे जानवर भी इस ट्रैक पे आते हैं। ये बच्चों ने बनाया, देखिए ये नाली जो नहर मैं आपको बता रहा था, ये नहर घूम फिर के, ओ दोस्तों देखिए मेरे पैर में कितना बड़ा कांटा छुप गया। यहाँ जंगलों में बहुत ज़्यादा ही कांटे हैं, बहुत ज़्यादा। तो इतना बड़ा कांटा देखिए जूते में छेद कर दिया इसने, इतना बड़ा कांटा है ये, इसको मैं फेंक देता हूँ नहीं तो ये किसी के पैर में छुपेगा। मेरे जूते के अंदर तो छेद ही हो गया।
बताइए इतना बड़ा ट्रैक यहाँ पे यही है कि ट्रैक इसलिए साफ़ रखा जाता है कि कई लोग यहाँ पे नंगे पाँव भी दौड़ते हैं। करता हूँ दोस्तों कि आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आए तो आप लोग इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, क्योंकि मुझे बहुत ही कम सब्सक्राइबर मिले हुए हैं दोस्तों और काफ़ी दिनों से मुझे कोई भी सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कीजिए। आपकी हाथ जोड़ के विनती है मेरी, जिससे कि आप लोग इसे सब्सक्राइब करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मुझे व्यूज़ मिलें और आप मेरे ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार बरसाइए, जिससे कि मुझे काफ़ी सारा मोटिवेशन और सपोर्ट मिले। तब तक के लिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Have a nice day.